स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। सबसे पहले देखते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न को। वेम्बनाड झील के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, यह भारत का सबसे बड़ा रामसर स्थल है। दूसरा कथन, चार नदियां इसकी स्रोत हैं, मीनाचिल, अचनकोविल, पंपा और मणिमाला। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, विकल्प डी न तो एक नहीं दो। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी। वेम्बनाड झील केरल की सबसे बड़ी झील और भारत की सबसे लंबी झील है। यह एक संकीर्ण द्वीप द्वारा अरब सागर से पृथक होती है तथा केरल में एक लोकप्रिय बैक वाटर स्ट्रेच बनाती है। वर्ष 2002 में इसे रामसर कन्वेंशन द्वारा परिभाषित अंतर्राष्ट्रीय महत्व के वेटलैंड्स की सूची में शामिल किया गया था। यह पश्चिम बंगाल में सुंदरबन के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा रामसर स्थल है, अतः कथन एक सही नहीं है। चार नदियां इसकी स्रोत हैं, मीनाचिल, अचनकोविल, पंपा और मणिमाला, अतः कथन दो सही है। तो आइए चलते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ। काली मृदा समृद्ध होती है, विकल्प ए कैल्शियम कार्बोनेट से, विकल्प बी पोटाश से, विकल्प सी मैग्नीशियम से या विकल्प डी उपर्युक्त सभी से। तो इसका सही उत्तर है विकल्प डी उपर्युक्त सभी से। काली मृदा ये काले रंग की होती है और इसे रेगुर मृदा के नाम से भी जाना जाता है। काली मृदा कपास के लिए आदर्श होती है। ऐसा माना जाता है कि मूल चट्टान के साथ साथ जलवायु परिस्थितियां काली मृदा के निर्माण के लिए महत्वपूर्ण कारक हैं। ये महाराष्ट्र, सौराष्ट्र, मालवा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के पठारों में मिलती हैं तथा गोदावरी एवं कृष्णा घाटियों के साथ दक्षिण पूर्व दिशा में विस्तारित हैं। ये कैल्शियम कार्बोनेट, मैग्नीशियम, पोटास और चूने से समृद्ध होती हैं। इस मृदा में आमतौर पर फास्फोरिक पदार्थ काफी कम होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक मुद्रा के मूल्य को दूसरी मुद्रा के संदर्भ में सही ढंग से वर्णित करता है? विकल्प ए विदेशी मुद्रा विनिमय दर, विकल्प बी व्यापार दर, विकल्प सी ब्याज दर या विकल्प डी भुगतान संतुलन। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए विदेशी मुद्रा विनिमय दर। विदेशी विनिमय दर एक मुद्रा की कीमत को दूसरी मुद्रा के संदर्भ में दर्शाती है। यह दर्शाता है कि एक मुद्रा की कितनी इकाइयों को दूसरी मुद्रा की एक इकाई खरीदने के लिए आवश्यक है। विनिमय दर एक मुद्रा की कीमत को दूसरी मुद्रा के संदर्भ में मापती है। निम्नलिखित में से किस देश द्वारा पनामा नहर का निर्माण किया गया था? विकल्प ए मिस्र, विकल्प बी मैक्सिको, विकल्प सी संयुक्त राज्य अमेरिका या विकल्प डी इंग्लैंड। तो इसका सही उत्तर है विकल्प सी संयुक्त राज्य अमेरिका। पनामा नहर एक मानव निर्मित जलमार्ग है जो पनामा इस्तमुस पनामा के इस्तमुस के माध्यम से अटलांटिक और प्रशांत महासागरों को जोड़ता है। नहर का निर्माण संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा वर्ष 1904 में शुरू किया गया था और वर्ष 1914 में पूरा हुआ था। नहर ने अमेरिका के पूर्वी और पश्चिमी तटों के बीच माल के कुशल परिवहन की अनुमति दी। बिंदेश्वर पाठक द्वारा Sulabh International की स्थापना किस वर्ष की गई थी? विकल्प ए वर्ष उन्नीस विकल्प बी वर्ष 1970, विकल्प सी वर्ष 1975 या विकल्प डी वर्ष 1990। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी वर्ष 1970। Sulabh International की स्थापना वर्ष 1970 में श्री बिंदेश्वर पाठक द्वारा की गई थी। यह एक सामाजिक सेवा संगठन है जो मुख्य रूप से मानवाधिकार, पर्यावरण स्वच्छता, ऊर्जा के गैर पारंपरिक स्रोतों और शिक्षा के माध्यम से सामाजिक परिवर्तन के क्षेत्रों में कार्य करता है। श्री बिंदेश्वर पाठक ने सुलभ शौचालयों के माध्यम से गंधहीन बायोगैस के उपयोग की खोज की। इस सुलभ तकनीक का भारत सहित कई विकासशील देशों में व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान IVRI निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? विकल्प ए उत्तर प्रदेश, विकल्प बी बिहार, विकल्प सी महाराष्ट्र या विकल्प डी उत्तराखंड। तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए उत्तर प्रदेश। यह उत्तर प्रदेश के इज्जत नगर बरेली में अवस्थित है। यह पशु चिकित्सा एवं संबद्ध शाखाओं के क्षेत्र में भारत की प्रमुख उन्नत अनुसंधान सुविधा प्रदान करता है। इस संस्थान का प्रशासनिक नियंत्रण वर्तमान में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ICAR नई दिल्ली के अधीन है। विश्व हाथी दिवस कब मनाया जाता है? विकल्प ए 10 मार्च, विकल्प बी 25 मई, विकल्प सी 3 जून या विकल्प डी 12 अगस्त। तो इसका सही उत्तर है विकल्प डी 12 अगस्त। विश्व हाथी दिवस प्रतिवर्ष 12 अगस्त को वनों में एशियाई और अफ्रीकी हाथियों की स्थिति के बारे में जागरूकता लाने के लिए मनाया जाता है। विश्व हाथी दिवस 2024 का थीम है personifying prehistoric beauty, theological relevance and environment importance, अर्थात प्रागैतिहासिक सौंदर्य, धार्मिक प्रासंगिकता और पर्यावरणीय महत्व को मूर्त रूप देना। वर्ष 2017 की जनगणना के अनुसार अनुमानित 27,312 हाथियों और 138 पहचाने गए हाथी गलियारों के साथ भारत दुनिया की लगभग 60% एशियाई हाथियों की आबादी का आवास स्थान है। हाथियों की गर्भधारण अवधि लगभग 22 महीने होती है, जो किसी भी स्थलीय जीव की तुलना में सबसे लंबी होती है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? विकल्प ए हरिद्वार, विकल्प बी चमोली, विकल्प सी रुद्रप्रयाग या विकल्प डी टिहरी गढ़वाल। तो इसका सही विकल्प है विकल्प ए हरिद्वार। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड के हरिद्वार जिले में स्थित है। यह शिवालिक पर्वतमाला की तलहटी में 820 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यह उत्तराखंड के तीन अभयारण्यों अर्थात राजाजी, मोतीचूर और चीला को एक बड़े संरक्षित क्षेत्र में मिला दिया गया है। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी सी राजगोपालाचारी के नाम पर इसका नाम राजाजी राष्ट्रीय उद्यान रखा गया, जिन्हें लोकप्रिय रूप से राजाजी के नाम से जाना जाता था। यह क्षेत्र एशियाई हाथियों के निवास की उत्तर पश्चिमी सीमा है। वन प्रकारों में साल वन, नदी किनारे वन, चौड़ी पत्ती वाले मिश्रित वन, झाड़ीदार भूमि और घास वाले वन शामिल हैं।
इसमें स्तनधारियों की 23 प्रजातियां और पक्षियों की 315 प्रजातियां जैसे हाथी, बाघ, तेंदुए, हिरण और घोरल आदि पाई जाती हैं। इसे 2015 में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। सर्दियों में यह वन गुज्जरों का घर होता है। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद council of scientific and industrial research CSIR की स्थापना कब हुई थी? विकल्प ए वर्ष अठारह विकल्प बी वर्ष 1942, विकल्प सी वर्ष 1956 या विकल्प डी वर्ष 1970। तो इसका सही उत्तर है विकल्प बी वर्ष 1942। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी council of scientific and industrial research CSIR की स्थापना वर्ष 1942 में हुई थी। CSIR भारत में सबसे बड़ा अनुसंधान और विकास यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट का संगठन है। CSIR अखिल भारतीय स्तर का संगठन है और इसका सैंतीस राष्ट्रीय प्रयोगशालाओं, उनतालीस आउटरीच केंद्रों, तीन नवाचार परिसरों और पांच इकाइयों का एक गतिशील नेटवर्क है। CSIR को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा वित्त पोषित किया जाता है और यह सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के माध्यम से एक स्वायत्त निकाय के रूप में कार्य करता है। CSIR विभिन्न क्षेत्रों को कवर करता है: रेडियो और अंतरिक्ष भौतिकी, समुद्र विज्ञान, भूभौतिकी, रसायन, औषधि, जीनोमिक्स, जैव प्रौद्योगिकी और नैनो प्रौद्योगिकी से लेकर खनन, वैमानिकी, उपकरण, पर्यावरण इंजीनियरिंग और सूचना प्रौद्योगिकी तक। यह सामाजिक प्रयासों से संबंधित कई क्षेत्रों में महत्वपूर्ण तकनीकी हस्तक्षेप प्रदान करता है, जिसमें पर्यावरण, स्वास्थ्य, पेयजल, भोजन, आवास, ऊर्जा तथा कृषि एवं गैर कृषि क्षेत्र शामिल हैं। तो आइए नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा संकेतक मानव विकास रिपोर्ट HDR का हिस्सा नहीं है? विकल्प ए लैंगिक विकास सूचकांक GDI, विकल्प बी सामाजिक सुरक्षा मृत्यु सूचकांक, विकल्प सी लैंगिक असमानता सूचकांक GII या विकल्प डी बहुआयामी गरीबी सूचकांक MPI।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।